Weight Loss मतलब अपने बॉडी की ज्यादा चर्बी को कम करना और अपने बॉडी को fit और healthy रखना ज्यादा वेट की वज़े से आपके बॉडी के health पे असर भी हो सकती है और इसके वज़े से diabetes होने के भी chances काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं और ज्यादा वेट के वज़े से आपके नी में पेन होना शुरू हो सकता है वेट लॉस होने के बाद आपके बॉडी में ज्यादा energy आजाती है काम करने के लिए और बॉडी में infections होने की संभवन भी बहुत ज्यादा कम हो जाती है आप ज्यादा beautiful भी लगने लगते हो आपके बॉडी का तापमान भी नॉर्मल हो जाता है और इससे आपके जीवन के साल भी थोड़े बहुत बढ़ जाते है तो चले आज की इस वीडियो में हम देखते हैं कि आप 5 किलो वेट एक दिन में कैसे कम कर सकते हैं वो भी salt water यूज़ करके शुरू करने से पहले हमारे चानल से डेली अपडेट पाने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चले हम सबसे पहले स्टेप 1 से शुरू करते हैं तो स्टेप 1 कुछ इस तरह है कि सुपह नाश्टे में प्रोटीन से भरी चीज़े खाए जैसे कि एग्स, टोफू, चिकिन खाने के दो घंटे के बाद ये प्रयोग चालू करें स्टेप 2 के बादे में फिर एक लीटर पानी में तीन ओटीज़ पॉन पिंक सॉल्ट डालना है पिंक सॉल्ट मतलब आपको ऐसा नमlish डालना है जिस में आयोड़ाइड ना पानी को 2 या 3 मिनिट तक गरम करें और सॉल्ट को पूरी तरह से पानी में मिक्स करें और अगर आपको पानी थोड़ा तेस्ती करना है तो उसमें आप थोड़ा निम्बू भी मिला सकते हो अब स्टेप 3 के बारे में बात करते हैं ये पूरा एक लिटर पानी अब एक साथ पी जाए ये प्रयोग उस दिन करें जो इस दिन पूरी तरह से फ्री हो क्योंकि ये करने से आपको शायद से वाश्रूम बार बार जाना पड़े ये पानी पीने के एक घंटे में ही आपके बॉड़ी में कुछ बेचे नी फीर हो सकती है और आप को में निम्ब पांच से छे बार वाश्रूम तो जाना ही पड़ेगा तो चले अब बात करते हैं स्टेप 4 के बार में तो अब आप जने जो एक लिटर पानी पिया है उसके आठ घंटे तक आपको कुना कुछ खाना है और ना ही कुछ पीना है तो फ्रेंड ये थे चार आसान स्टेप जिससे आप एक दिन में 5 किलो वजन कम कर सकते हैं तो अब इस प्रयोग के फाइदे के बार में बात करते हैं तो इस प्रयोग के ये फाइदे होते हैं कि ये आपके पेट और आपका छोटा या बड़ा इंटेस्टेन को अच्छे से साफ कर देता है इसके थोड़ी देर बाद ही पानी पीना स्टार्ट कर सकते हो बट आपको ज्यादा नहीं पीना है ज्यादा से ज्यादा 3-4 गलस पी सकते हो आट गंटे पूरे होने के बाद आप खाना थोड़ा थोड़ा शुरू कर सकते हैं पर खाना हेल्दी होना चाहिए और फाइबर से भरपूर होना चाहिए तो चलिए बात करते हैं कि इस प्रयोग में कौन से ऐसी साउधानी बरकनी जरूरी है जिन लोगों को ज्यादा ब्लड प्रेशर है, पाचन रोग का प्रॉब्लम है, सोफ यानि की एदीमा है और गर्बवर्थी महिला को ये प्रयोग नहीं करना चाहिए इस प्रयोग में आपका जीम अचलता है, पानी पीने का मन होता है तो आप नॉर्मल पानी पी सकते हो ठकान भी लग सकती है विकोज आपको बहुत बार वाशून चाना पड़ता है, आपको थोड़ा टाइम घर पे ही रेस्ट करना चाहिए, इन सब के बाद आप देखो कि आप कैसे फ्रेश फील करने रगोगे और इसके बाद आपने करीबन 5 किलो तक वजन भी कम कर लिया होगा बट एक बाद ध्यान में रखना चाहिए कि ये पूरा प्रयोग पाने पर डिपेंड करता है इसको 15 दिन में एक बार ही करना चाहिए, ज्यादा करने से आपके पाचन क्रिया में प्रॉब्लिम भी हो सकती है इस प्रक्रिया से आप बड़ी तेजी से वेट लॉस कर सकते हैं, इसलिए आपको अगर जट से रिजल्स चाहिए तो आप इसका प्रयोग कर सकते हो लेकिन अगर आप ये प्रक्रिया साथ कंटिन्यूस दिन तक करें, तो इसका मतलिब ये नहीं है कि आप इन साथ दिन में 35 kg कम कर सकते हो ये प्रयोग आपके बोड़ी के अतरित पानी से चुकारा पाने में मदद करता है और हाँ याद रखना कि जब तक आपके बोड़ी का अतरिक पानी कम हो जाएगा तब तक ये प्रयोग फाइदे मन रहेगा और इसके अलवा आपको हिल्दी डायेट तो फॉलो करना ही है तो देखा आपने के इस प्रयोग से कैसे आपके पेट में जमी हुई चर्पी को हम जट से खटा सकते है अगर आपके दिमाग में भी कोई क्वेश्चन है सॉल्ट वाट और वेट लॉस के रिलेटिब तो आपने कमेंस में ज़रूर पूछे और एक और बात कि आप जबी भी अपना कोई नया डायेट फॉलो करने वाले हो तो अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर कर लेना तो फ्रेंज अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद है हो तिसे प्लीज लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और हमारे चैनल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद